हलो फ्रेंड्स आम है और आप देखरें है डेली टिश्टल लोज तो फ्रेंड्स अगर आपने अपने व्लॉगर के वेबसाइट को कभी भी आप मोबाइल में ओपन किया होगा तो आपने देखा होगा कि आपके वेबसाइट का जो लिंक होता है उसके पीछे question mark m is equal to 1 लिखा होगा आता है ठीक है और उसी वेबसाइट को जब आप अपने laptop या desktop पे google chrome में open करते हैं तो वहाँ पे कुछ भी लिखा होगा नहीं आता है ठीक है यह आपने देखा होगा कभी भी object किया होगा ठीक है तो इस question mark m is equal to 1 ला जो issue है उसको कैसी solve करना है मैं इस वीडियो में उस अपने website को या फिर laptop में open करो कभी भी लिखा हुआ नहीं आएगा ठीक है तो friends उससे पहले अगर आप इस चनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद जो all का option आता है उसको भी press कर लीजिए ताकि आपको आने वाले हर एक वीडियो की notification मिलती रहे तो इस वीडियो को करें मैं आपको अपने laptop के screen पर ही चलता हूं और वहाँ पर मैं बताता हूं कि इसको कैसे code को आपके HTML theme में paste करना है तो friends मैं जिस error की बात कर रहा हूं उसका एक example हम देख लेते हैं तो सब यहां पर मेरा एक blogger का website है जो कि एक dummy website है मैंने आपको समझाने के लिए बनाया है त तो यहां पर हम देखते हैं कि यह जो website है इसका जो link हम अगर desktop पर open करते हैं तो कैसा open होता है और mobile पर open करते हैं तो किस तरह open होता है तो इस website को यहां view your blog पे मैंने करके open किया तो यहां पे देखिए यह जो यहाँ आप देख रहा है यह पे last में लिखा हुआ कुछ भी नही ही आएगा जैसे कि देखिए यहां पर भी कुछ भी नहीं है यहां जो लिंक है हमारा इसके पीछे कुछ भी नहीं है लेकिन अब इसी चीज़ को हम मुबाइल पर देखते हैं तो अब यहां मुबाइल पर जैसे ही हम उपन करते हैं यहां देखिए लिखा हुआ आ रहा है तो इसी की बात कर रहा है इसको कैसे सॉल्व करना है कि यहां मुबाइल में भी यह लिखा हुआ ना है तो इसके लिए क्या करना है फ्रेंड्स कि आपको मैं एक कोड दूंगा उस कोड को आपको इस ब्लॉगर के थीम में जाकर के पेस्ट करना है कैसे क करना है वो मैं अभी दिखाता हूँ वह कोड़ कौन सा है तो फ्रेंट्स यहां पर मैं एक यह जो कोड़ है यह जो पूरा लिखा हुआ है यहां पर मैं यह कोड़ दूँगा इस कोड़ को आप description में इसका link मिल जाएगा आप वहां से जाकर download कर सकते हैं या फिर मेरा यह थीम पर क्लिक करना है, यहां पर फिर एडिट HTML पर जाना है अब इडिट HTML पर हम आगे, इसके बाद आपको सबसे नीचे, एकदम last में जाना है और last में जा करके यह जो closing body tag आपको दिख रहा होगा, यहां पर यह जो closing body tag दिख रहा है इसको क्या करना है कि इसके ऊपर आपको paste करना है, तो सबसे पहले थोड़ा नीचे कर लेते हैं, ठाकि हमें पता चले कि हमने code कैसे है और कहाँ paste किया तो इतना हमने space दे दिया, अब इस space में यहाँ पे click करना है बार क्लिक करके आपको यह पूरा कोड जो है उसको control भी करके paste कर देना ठीक है अब यह paste हो गया अब आपको क्या करना है यहां पर जा करके इसको save कर देना है तो update successful का message आ गया तो अब हम इसको एक बार अपने laptop में चेक कर लेते हैं फिर mobile में चेक करते हैं तो laptop में हम इसको refresh करते हैं तो यहाँ पर कोई भी changes नहीं आएंगे क्योंकि laptop में problem तो था ही नहीं तो अब हम इस website को mobile में एक बार चेक कर लेते हैं तो यह मैंने mobile में open कर दिया अब आप यहाँ देख सकते हैं कि question mark m is equal to 1 बिल्कुल भी नहीं आ रहा है यहाँ पर question mark m is equal to 1 जो था अब गायव होगे आप कोई भी post भी अगर आप खोलेंगे तो वहाँ पे भी नहीं आएगा और home page पे भी नहीं आएगा तो इस तरह से आपका यह जो error है वो solve हो जाएगा आपको कुछ नहीं करना है सिर्क यह code जो है जो मैंने यह code दिया हुआ है इस code को आपको लिजा करके अपने blogger के theme में paste कर देना है यह अराम से solve हो जाएगा फिर आपको कभी भी कोई error नहीं आएगे ठीक है इस चीज का आपको आपके ranking पर या फिर आपका कोई भी चीज में कोई भी problem नहीं आने वाली है यह बिल्कुल ही legit तरीका है इस error को solve करने का सिर्फ आपको यह code जो है paste करना है एक बात आपको याद रखना है कि जब भी आप code paste करें किसी भी चीज के लिए तो सबसे पहले आप यहाँ पर जा करके backup ले ले ताकि अगर code paste करने में आपने कहीं भी error किया तो वेबसाइट मान लिजी आपका crash हो गया तो आपके पास backup रहेगा उस backup को आप आ करके फिर से edit HTML में डालके फिर से आप जो पहले वाला website उसको वहां से retrieve कर सकते हैं ठीक है तो इसलिए backup लेने की आदत हमेशा होनी चाहिए ताकि अगर HTML में changes करते हैं तो backup लेने की आदत हमेशा होनी चाहिए कभी-कभी कुछ-कुछ code मीश हो जाता है जो कि आप लोग हमेशा मुझसे टेलीग्राम चैनल पर पूश्टे रहते हैं कि यह code वहां पर syntax error आता है और भी बहुत कुछ missing वाला error आता है वो solve हो जाएगा तो friends I hope कि यह video आपको समझ में आगी होगी और M is equal to 1 वाला problem solve हो गया होगा अगर इस video के रिगाड़ेगा आपको कोई भी problem होगी या फिर blogging related कोई भी problem होगी तो आप मेरा टेलीग्राम चैनल या टेलीग्राम गुरूप दोनों ज्वाइन कर सकते हैं ठीक है उसका link जो है नीचे description में दिया होगा ठीक है वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं तो आपक जो भी answer होगा मैं आपको दे दूंगा बकी आज के लिए इतना ही मिलते हैं next video में तब तक के लिए धन्यवाद